आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं पूर्वा त्रिवेदी। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने भारत को विकसित राष्ट्र बनाने के लिए नवाचार, वैज्ञानिक सोच और त्वरित समाधान तलाशने का आह्वान किया। वे आज भारतीय विज्ञान शिक्षा और अनुसंधान संस्थान आईआईएसआईआर भोपाल में आयोजित ग्यारहवें दीक्षांत समारोह को संबोधित कर रही थीं। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव भी शामिल हुए। केंद्रीय वित्त मंत्री ने कहा कि विज्ञान, शिक्षा और अनुसंधान का समाज की बेहतरी के लिए अधिकतम उपयोग होना चाहिए। उन्होंने नवीकृत ऊर्जा को वक्त की जरूरत बताते हुए विद्यार्थियों से ऐसी बैटरी और संसाधन बनाने की अपील की जो इस ऊर्जा को स्टोर कर सके। वित्त मंत्री ने भारतीय विज्ञान शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान परिसर के नवीन शैक्षिक भवन और व्याख्यान कक्ष का शिलान्यास भी किया। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने इस अवसर पर कहा कि डिग्री महज एक कागज का टुकड़ा नहीं बल्कि आपकी प्रतिभा का सम्मान है। उन्होंने कहा कि संपूर्ण विश्व तेजी से ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था में परिवर्तित हो रहा है। पेट्रोल को औद्योगिक क्रांति की धुरी माना जाता है, लेकिन ज्ञान 21वीं सदी की अर्थव्यवस्था का आधार है।
इक्कीसवीं शताब्दी में नॉलेज के माध्यम से जो भूमिका पेट्रोल की थी आधुनिक समय में वही भूमिका नॉलेज की होने वाली है। इसी आधार पर अब दुनिया हमारी तरफ भी देख रही है और बदलते दौर में खास करके हम सब जानते हैं कि आज का समय डाटा और सूचनाओं के संकलन के आधार पर है। एनालिटिक्स का अब जिस प्रकार का समय आया है, अब हमको उसी तरह से बढ़ने की जरूरत है और उसमें हमारे लिए आपके जैसे संस्थान की बहुत महती भूमिका है, बड़ी भूमिका है।
आईआईएसआईआर भोपाल से इस साल कुल मिलाकर 442 डिग्री प्रदान की गई। इनमें 214 एकीकृत स्नातकोत्तर, उन्यासी स्नातक, 15 स्नातकोत्तर, 13 एमएससी और 121 पीएचडी डिग्री शामिल हैं। हर घर तिरंगा अभियान के तहत प्रदेश में तिरंगा यात्राएँ निकाली जा रही हैं। आज मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की उपस्थिति में भोपाल के बड़ा तालाब के बोट क्लब पर तिरंगा यात्रा का आयोजन हुआ। इसमें नावों पर सवार लोगों ने तिरंगा एक रैली निकाली। इसी तरह कटनी जिले में पंद्रह अगस्त तक विभिन्न गतिविधियाँ आयोजित की जा रही हैं। कटनी नगर निगम द्वारा कल से केसीएस स्कूल के बाहर तिरंगा मेले का शुभारंभ किया गया, आज भी जारी है। इसमें स्व सहायता समूह की महिलाओं द्वारा बनाए गए व्यंजन एवं उत्पादों के स्टॉल लगाकर विक्रय किए जा रहे हैं। सतना में जिला स्तर और विकासखंड मुख्यालय स्तर पर आज तिरंगा यात्रा का आयोजन किया जा रहा है। पुलिस परेड ग्राउंड से सिविल लाइन चौपाटी तक तिरंगा यात्रा का आयोजन किया गया। पन्ना में हर घर तिरंगा अभियान के अंतर्गत आज खेल एवं युवा कल्याण विभाग द्वारा सुबह छत्रसाल स्टेडियम में मैराथन दौड़ का आयोजन किया गया।
मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने आज महिला उद्यमी सम्मेलन सह रक्षाबंधन कार्यक्रम में प्रदेश की महिला उद्यमियों से संवाद किया। कार्यक्रम में लगभग 850 सूक्ष्म, लघु, मध्यम उद्यम को दो सौ चौहत्तर करोड़ अठासी लाख रुपए की प्रोत्साहन सिंगल क्लिक से उनके खातों में राशि अंतरित की गई। सूक्ष्म, लघु, मध्यम उद्यम मंत्री चैतन्य कुमार काश्यप ने बताया कि कुशाभाऊ ठाकरे अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर भोपाल में कार्यक्रम में मुख्यमंत्री में लगभग सौ से अधिक उद्योगों का लोकार्पण और भूमि पूजन किया। प्रदेश में एक बार फिर बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है। मानसूनी ट्रफ लाइन अब ग्वालियर और सीधी से गुजर रही है। आज ग्वालियर, चंबल और जबलपुर संभाग में इसका असर दिखेगा। आज जबलपुर समेत आठ जिलों में तेज बारिश होने का अलर्ट है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। झाबुआ में नशा मुक्त भारत अभियान ऐप के पाँच वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में विकसित भारत का मंत्र भारत हूँ नशे से स्वतंत्र थीम पर सभी स्कूल कॉलेज के अंतर्गत ई शपथ कार्यक्रम आयोजित किया गया। Institute of Social Research and Development I S R D संस्था द्वारा असंगठित श्रमिकों के मुद्दों पर एक महत्वपूर्ण जनसंवाद का आयोजन आज महात्मा ज्योतिबा फुले भवन भोपाल में किया जा रहा है। और इंदौर में कल एक दिवसीय रोजगार मेले का आयोजन जिला रोजगार कार्यालय परिसर, जिला व्यापार एवं उद्योग केंद्र के पास दस पोलो ग्राउंड में किया जाएगा। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।